ग्लोबल वॉमिंग का असर सीधे तोर पर मध्यप्रदेश पर भी देखने को मिल रहा है जहां कभी तापमन अचानक से बढ़ जाता है तो कुछ ही दिनों में तापमन में अचानक गिरा वटाती है जिसके चलते मौसम विज्ञानिकों का माना है कि आने वाले दिनों में भी इसी तरह की अस्थिरता रहेगी जिसका सीधा असर प्यास सहित अन्य फसलों पर पड़ेगा माना जा रहा है कि ग्लोबल वॉमिंग के चलते इस बार प्यास की पैदावर बहुत अच्छी नहीं होगी लोगों को प्यास महंगाई के आसुर रुलाता रहेगा जिसको लेकर ह कि आज की बात करें अन्य फसलों की बात करें तो इतना अनुकूल है मौसम कितनी इसमें तकलीफ भी आ सकते हैं ग्लोबल वार्मिंग के सीधा असर पड़ता दिखाई पड़ रहा है कि हम देखने हैं यह जो पहले तापमान रहता था उससे तापमान लगाता कभी कम कभी ज हुप थे थनक बर जाती है अचानक फिर से गरमी आ जाती तो इस कारण से प्याच की फसल हो या कोई भी फसलूं उसकी प्रभावरता है जब भी थे थनक होती है तो उसमें वानस्तिवर्च जो और यह किसी दूसरी फसलों की वह ठोड़ी कम हो जाती है जैसे ही बहुत ज़ प्याज के लिए अवान चली है प्याज के लिए बिलकु भी हमको फूल नहीं चाहिए है कि वह सीधे कंद की जो गुनवत्ता है उसको कम कर देता है और इसलिए अब इस टापमान है यह जो यह इतना दा फ्लक्ट्वेशन हो रहा है टेम्टेचर में और साथ में अपनको रें बता दीजिए अपका डॉक्ट्टर दिक्षा टेम्टे में देखने को मिल रही है क्या स्थिति रहेगी आने वाले समय में आने वाले समय की यदि अपन बात करते हैं तो यदि तो शलब की व्रद्धी की संभावना है अभी तो हमारा जो मौसम है उसमें थोड़ी सी ठंडक है और जो हमारा तापमान है maximum temperature और minimum temperature लगबग औसद के आसपास है परनतो आने वाले दिनों में निश्यतुरूप से पुना इसमें व्रद्धी की संभावना है और यदि लगातार इसमें व्रद्धी होती है इसके बाद यदि हमारे temperature बढ़ते हैं तो इसका प्रभाव हमारी जो आने वाली फसले उसको उपर विपरीद प्रभाव पढ़ने की समभावना है बन सकती है परनतो यदि तापमान सामाने रहा और यदि ठंड़क जादा रही तो फिर हमारी फसलों पर इसका विपरीद प्रभाव नहीं पढ़ेगा और अच्छा उत्पान हमें ठाम थोग झाली पाली थोग आंड़ के अगय